गुजरात नी जान माला ने सुरक्षा जिमना आत्मा जेते वा गुजरात राजियाना पुलीस वड़ा चीतर अन्जन सिंग जी चीतर अपका स्वागे देगा पंजाब के एक स्पॉट्स में शौख रखने वाले जिनको बरसों से अपनी सेहत के बारे में बहुत ही कॉंसियस्त है इसे चीतर अन्जन सिंग को सबसे पहले खयाल कब आया कि पुलिस लाइन में ही जाना है क्योंकि खेती बारी तो बहुत होगी जी बात ऐसी है के मेरा इरादा एक्चुली डॉक्टर बनने का था लेकिन जिस साल मैंने प्री मेडिकल पास किया उस साल ये B.S.C. लोग students थे उनको admissions वहाँ पन्याब के मेडिकल कॉलेजेस में बहुत ज्यादा मिल गई So I was not able to get that admission in the But at the time you were frustrated or take it as a challenge? No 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 that time I really felt upset about it because I was very strong in this biology Biology मेरा एक बहुत ही strong subject होता था तो उसके बाद क्या हमने decide किया कि मेरे father advocate है पंजाब में So he will practice in the town and I will be in Chandigarh ऐसा करके मैंने फिर law join किया पंजाब university Chandigarh में तो law का second year पूरा हुआ law में वहाँ पे तीन साल का course है L.L.B. का So second year में I came तो ये फिर I.S.I.P.S. का That is All India Services का सोचा तो 75 में हम उदर appear हुए और 76 में पहली बार में I.P.S. में आ गए फिर सारी पढ़ा ही वगारा छोड़ दी और सीधा लग गए और सीधा काम में आ गए biology मेंसे बाकी सब निकाल के low पकड़ लिया biology का low पकड़ा लो कर लिया और लो के बाद सीधा law and order को पकड़ लिया यह एक सफर रही चीदर अजन सिंग जी की कभी भी क्योंकि यह सवाल इसलिए मैं पूछ रहा हूँ आपको कि आज कल के बहुत सारे parents और जब से 3 idiots आया हुआ है तब से तो बहुत सारी change भी परेंट्स की थोट की change बहुत change आया हुआ है परेंट्स की थोट में कभी भी pressurized हुआ था कि आप यही करो नहीं ऐसा नहीं होता था प्रेशराइज नहीं था लेकिन मेरे parents चाते थे कि मेरे में capabilities थी क्योंकि स्कूल में काफी उदर अच्छी performance होती थी तो naturally parents को expectations होती थी कि मैं ऐसा कुछ करूँ at least medicine के लिए मेरे भी parents बहुत चाते थे कि मैं बनूँ doctor लेकिन वो हो नहीं पाया लेकिन थोड़े सालों में जब यह IES IPS तो हमारे पहले कोई नहीं था family में मेरे एक मदर की साइड में पंजाब में एक हमारे डी आई जी वहाँ पे होकर way back जब कह रहो है साफ गयरा है चीफ मिनिस्टरों तब वो होते थे पुलीस में और मेरे भी फादर पहले पुलीस में होते थे पुलीस में पंजाब में एक सिस्टम था के prosecutors वो PSI होते थे पुलीस प्रोसेकूटर लेकिन मेरे फादर ने फिर ये छोड़ दिया था और उन्होंने अपनी प्रेक्टिस होदर पंजाब में प्रठिंडा में शुरू कर दी थी नाव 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 थे बेस्ट एक्स्पिरियंस at the time of training क्योंकि एक एक आपने बताया कि पहले एक कुछ target अलग था goal अलग था to be a doctor बाद में low किया और उसके बाद again UPSC clear की और एक select हो गए training के लिए उस training के दोरवान क्योंकि जितने भी senior top ranked police officer है वो दिन कभी भी नहीं भूलते है जब अपनी IPS training होती है ऐसा कोई ऐसा हदसा ऐसा कोई किस्सा सुनाई है जो शायद आद तक बहुत कम लोगों के उसी उसी दोस्तों के दोरानी ये बातचीद होती रहती है training में ऐसा था कि मैं पहले ही सैनिक स्कूल में था सैनिक स्कूल में ये तो शुरू सभी मेरा प्रेड और ये सब चीज़ें वहां पर बहुत अच्छी होती थी तो जैसी मैं आया तो मेरे को वहां पूछा गया के आप पहले कहां थे स्कूलिंग कहां करिये तो मैंने फिर सारा बताया तो राइडिंग का मैं बहुत ज्यादा शुकीन होता था लेकिन एक दो बार एक बार मैं गोड़े से गिरा भी लेकिन फिर दनाई इमिजेटली उसके उपर चड़ गया था गोड़े पे वापस जाएड़े गोड़े अपने चलेगा गोड़े अपने चल चलेगा अपने चाहिए चीटरंजंग जी क्योंकि पॉलीस अफिसर और खासकर के इप इस शिर्फ लोग ऑंडर नौिव इस तेस्पेशिल वर्चू अब देचईटरंजंग जी क्योंकि कई बार होता है कि शायद कोई नाम कॉंट्रावर्सी में नहीं जाना चाहते हैं लेकिन शायद बहुत अच्छ पुलिस आफीसर लेकिन मैनेजमेंट में कहीं वो कमी रह जाती है चीदरण जन सिंग में ये कॉंबिनेशन दिखता है पुलिस में जो मैंने शुरू में सीखा बहुत यहां जो जिनों ने गुजरात में बहुत सेवा करी है ऐसे अधिकारियों को साथ काम करने का मुझे मौका मिला और उन्होंने मुझे एक ही चीज़ सिखाई थी कि if you are able to control your policeman, you are able to control everything और ये बात कहीं न कहीं मुझे आज अशास होता है कि वो सही है क्योंकि इतनी बड़ी force है उसमें various types of हमारे पास जवान आते हैं inspectors हैं, DVSPs हैं, IPS officers हैं सबकी background अलग अलग आती है उनको कैसे इस दिशा में लेके जाना के वी आरे uniformed force और हमको गुजरात की जान-माल की पूरी की पूरी रक्षा करनी है और वो भी discipline के साथ वो भी अपना शिष्ट के साथ और जो speedyth है, minority हैं यह जो महिलाएं हैं, बच्चे हैं, बड़ी उमर के citizen हैं वो लोगों के साथ गुना असान से हो सकता है असानी के साथ बन भी सकता है उनको कैसा एसास हो के भी पुलीस हमारे साथ है यह सबसे बड़ी चुनाती होती है तो वो जो था, you decided की यह इन लोगों को समझाए उनको बिलकुल उसी तरह से काम कराए that is the best management part येस, that's true क्योंके जैसा मैं काम करूंगा वैसे ही, क्योंके force मुझे हमेशा मेरे उपर watch रखती है कि साथ क्या करते है और follow भी करती है मैं जैसा काम करूंगा, वैसे ही ये लोग काम करेंगे मुझे, गुजरात में से बहुत phone आते है, cell phone के उपर तो मेरा कभी phone बंद नहीं होता अगर मैं बात नहीं कर पाऊं तो थोड़ी देर बाद मैं बात उनके साथ जहां से भी आया है नमबर तो अगर मुझे लगता है कि इसको follow अप करना चाहिए तो हमारा state control उस नमबर को follow करता है और जो भी वहाँ P.I.P.S.I. आई या वो काम नहीं चलेगा क्योंके people want quick rate wrestle और ये आजकल की demand है Demand के बारे में और खास करके और success के बारे में बात करेंगे एक छोटे से break के बाद दर्शक विद्रो समय थे हो चेक विरामनो विरामबाद राजियना पूलिस वड़ा चीतरंजन सिंग जी साथे निवाद हो विरामबाद फरीयक और सौलिस अपनू कारे करम अती थीमा आपने बताया पहले की एक फॉन एक ऐसी चीजे जो expect करते गुजरात की जनता चाहे पुलिस फोर्स हो common man हो खास करके आपने वो एरिया बताया कि जिसमें सबसे ज्यादा अब्यूजमेंट या तो वो जो परेशान होने वाले possibility है possibility है महिलाए, बच्चे, senior citizens senior citizens now, if you are comparing the Gujarat state with other state crime के बारे में how you define that कैसे define की आपने खुद की क्योंकि figures जो भी आती है मुझे उस figure में नहीं जाना है as a DG of Gujarat, आपने कैसे analyze किया है Gujarat के, Gujarat के crime को गुजरात में आर्थिक क्राइम बहुत बनता है people are very much prone to you know committing that is crime against property or fraud or things like that आर्थिक गुना में यहां काफी रहता है और उस में investigations are very long and they are very painstaking और ज्यादा तर police उसको avoid करती है F.I.R. लेना फिर उसकी सही ढंग से investigation करना जैसे shares, shares के अंदर बहुत ऐसा हुआ था थोड़ा ही time हुआ है लेकि नाओ तो that DMAT accounts आ गए तो it is fairly safe लेकिन still क्या हो रहा है के जैसे joint accounts चल रहे है तो एक partner सारे पैसे लेंगे भाग गया तो these are the kind of things जो आजकल काफी हमारे ध्यान पर आती है तो उसमें क्या है के जो PDT है उसको हमारी investigation से संतोश मिलना ही चाहिए अगर मेरे पास कोई भी ऐसी फरियाद या personally आकर लोग बोलते हैंगे sir investigation क्योंकि ऐसी मदब according to you financial crime जो है वो compare to other state गुजरात में ज्यादा है otherwise बाते करें otherwise तो normal crime जो वो बहुत पुरानी कहवत है जन जोरू जर जमीन जोरू वो तो चलता है तो these are the things which go on तो वो तो हमाशे वो तो यहाँ भी होता है लेकिन we are able to control and keep things in control so far जिद्रीज सिंग जी ये बात बार बार मेडिया में भी आई है department के senior officerों ने भी मेडिया के सामने कहा हुआ है कि police force बहुत काम है जिस हिसाब से जिस हिसाब से as per density population के हिसाब से number of police station is there but the manpower shortage ये बरसों से गुजरात police को एक question mark उनके उपर आता है क्या वज़ा है क्या-क्या new recruitment because there are so many young persons है जो आना चाहते शायद last जो अभी हमने recruitment किया उसे में देखा गया कि बहुत बच्चे police department में अपनी career बनाने की dream बनाना dream है उनका तो क्यों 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 कहां कहां अटका हुआ है मामला और क्या it's a policy matter and you are head of the policy making now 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 what are the solutions और क्या-क्या problem face अभी गुज़ात police face कर रही है इसमें जो हमारी भरती का और हमको जो policeman मिलेंगे वो जो yard stick है that was framed in the year 1960 1960 की है तो उससे और आप देख सकते हैं population कितनी बढ़ गई है लेकिन उसके साथ साथ recruitment भी होती है और ये situation किसी भी राजया में नहीं है कि भी है कि ये पूरी की पूरी force उस राजया के अंदर उपलब्ध है क्योंकि सरकार की priorities विकास और पिछडे लोगों को ज्यादा उनके उपर खर्च करना और education, health ऐसी चीज़ों के उपर सरकार का ज्यादा ध्यान जाता है लेकिन at the same time law and order भी एक बहुत ही ज्यादा top priority है तो आपने अंदर लगबग 20,000 जितने तो constable भरती किये हैं और लगबग 700 जितने sub inspectors भरती किये हैं और 60 DVSPs जिनका अभी हम 14 तरीक को passing out parade करवाएंगे अपने CM साब आएंगे उनका salute लेने के लिए वहाँ जो हमारा training center है तो ऐसे करके हमने बहुत ही यंग फोर्स अभी एड करी है गुजरात पुलीस में अभी बात यह आती है यंग फोर्स आ गई है DJ साब यह भी एक fact है यंग फोर्स आई है वो इस जनरेशन की है adequate है technology से बहुत ही used to है वो लोग यह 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 बना है उनके senior officers police inspector शायद they are not used to with computer or internet but the new coming force they are with adequate knowledge नव इसको भी शायद अपना knowledge अपग्रेडेशन के लिए भी there should be some session और practice और इनका कोई training एक पूरा period बनाना चाहिए आपको लगता है क्योंकि I know that you are blunt आप जो है बिलकुल बोलने में माहिर है क्या लगता है कि ये एक gap बना हुआ है जो junior साय कहने को junior है लेकिन knowledge में शायद senior officer से कहीं अपग्रेडेड है नहीं ऐसा नहीं है policing देखिये office में बैठके नहीं है policing is always on the streets शेहर की जो गलिया है policing वहा होती है अगर मैं ये जो young generation who are computer savvy उनको बलूँ के आप सिर्फ computer में बैठे रहो तो ये बात totally गलत है हमारे जो पुराने अधिकारी है उन्होंने इनको सबको यही दिशा दी है के ठीक है computer का knowledge आना चाहिए आपको internet का use करना आना चाहिए वो हमारी statistics और नई चीजें जानने के लिए it's okay लेकिन जो policing है जो hardcore policing वो street में है chain snatching है, चोरी है that is happening on the streets उसको रोकने के लिए presence of police is a must citizens को लगे भी हाँ यहाँ पर police खड़ी है और शायद ऐसा impact भी होता है कि जो crime करने वाले उनके उपर भी गपरा जाए एकदम गपरा जाए श्ट्रीट पॉलिसिंग की बात किया चीटरेजन सिंह जी जो एक कमी शायद डिपार्टमेंट में डिपार्टमेंट में भी नोटिस की है लोग भी नोटिस करते इंफोर्मर के उपर बहुत ही डिपेंडंट होती है जितने इनफोर्मर्स जितने स्टॉंग होंगे जो इस पॉलिस आफिसर के गुना जल्दी डिटेक्ट होता है अभी इनफोर्मर्स की कमी हुई है उसमें क्या है के पहले जो गुना की पदती होती थी के जैसे एक कोई चोर वो आपना लॉक तोड़ेगा तो कई जो चोर है वो चावी के साथ डूपलिके चावीयां लेके गुमते हैं कई हैं जो उसको तोड़ते हैं यूनों दैट इस कॉल्ल दी मोडस अपर्ण। अरलियर पहले क्या होता था हमको मालूम था कि ये चोर ये इसी नहीं किया होगा तो हम उसको डूंड के फड़ा फड़ा उसको बढ़ गई हैं हमको भी नहीं कई बार जो नएने प्लेयर आ रहे हैं इस फील्ड में उनको डूंडने के लिए वी नीड इनफॉर्मर्स और जिसके भी अधिकारी के ज्यादा सोर्स होते हैं तो ही इस अबल तो सक्सीड आपने देखा होगा जो हमारी ये माता जी की मूर्ती चोरी होई थी उम्ता में इट वास टोटली सोर्स इनफॉर्मेशन नहीं मेरा मेरा बेजिक सवाल ये था कि इनफॉर्मर में कहीं कमी आई है नहीं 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 पीपल आपको शायद ख्याल नहीं है लोग पुलीस के साथ बहुत ज्यादा ऐसोशियेट होना चाहता है पहले से हां लोगों को बहुत अच्छा लगता है इस अबल तो टेल उस ऐसा कह रहे हैं कि आ गए हैं उसका कोई कन्फरमेशन नहीं है तो वी आर आसकिंग इवन दा पबलिक कि अगर ऐसे चेहरे मिलते जुलते कहीं दिखें तो प्लीज आप हमको बताईए यहां आगे ने एक वक्त हुए एक चोटे से परिकादर श्रक्मितरों खुब दरस्परत वातो चलात अबकानी डीजी साहिब साथ है समय थोचेक विरामनो विरामनो विरामन फ़रियेक और सौगच्छा अपनू कारेकरम अतीधीमा अब ब्रेक से पेल आपने बताया कि इनफोर्मर में बहुत इखास करके सिटीजन्स चाहते हैं कि हम ऐसी माहिती पुलिस को दे ताकि गुना डिटेक्ट करने में उनको सवलियत रहे इसके लिए गुजरात पुलिस कितनी एडिकट है इसके लिए हमारे पास सेल बने हुए है साइबर क्राइम डिटेक्शन के एक हमारा सी एडिक्राइम में है एक हमारा अम्दाबाद सिटी में है और वो हम सभी शहरों के अंदर उसको एक्सपैंड कर रहे है साइबर क्राइम का क्या है कि गुनेगार कही न कहीं तो अपना चिन छोड़ कही जाता है अप मैसेज करो और क्राइम की कंपेर में ये थोड़ा एजी है लोगों को लगता है कि ये इतना एजी ये पुलीस के लिए नहीं है लेकिन आपने देखा होगा कि कहा कहा से mail भेजे गए we are able to immediately pounce on them so लोगों की ये मानेता बहुत खोटी है कि हम अगर इसके ओपर कुछ भी गुना करेंगे तो हम बच जाएंगे ULTA this is very strong because everything is on record it is solid evidence in the courts कि देखिये इसने ये ऐसा इसके अंदर message भेजा या photo major or whatever he has done 37 साल की career 75 से अभी तक 37 years means एक बहुत ही लंबा कार्यकाल experience कौन सा ऐसा एक memorable एक case जो आज तक भी कभी भी पूछे दो चिदरण जन्सी जी बता था कि यार ये case था interesting था tough भी था but I have sorted out मैं ASP था धारी में मैं पहले actually मेरी शुरुआत हुई थी ASP महसाना में तो लगबग 6 मीने मैंने किये थे फिर मेरी posting हो गई धारी डिविजन तो पता नहीं था कहा है धारी तो मेरे फादर ने मुझे गाड़ी लेके दी थी fear उन दिनों में तो समान डाला और एक reader PSI के साथ चले यहां से एम्दाबाद, एम्दाबाद से आगे दंदू का अधाद भाई धूंड़ता रहा भी यार यह कहां आएगा so it was a very long journey खैर उदर अमरेली आया अमरेली से फिर धारी गए वहां काम का शुरू किया तो उन दिनों क्या होता था कि यह काठी लोग काफी लूट फांड करते थे बहुत पुरानी यह उनकी पद्दिती थी वहां पे तो एक ऐसा ही काठी जो पिलकुल जैसे decoyt होते हैं वैसे वह operate करता था भाबलू उन्नड अभी भी उसका नाम मुझे याद है तो वह बहुत ऐसे ही operator हम बहुत उसके पीछे डूनते थे काफी हम कोशिश करते थे तो लेकिन ऐसे ही एक दिन मेसेज आया आफ्टरून में कि यह इस सीम के अंदर देखा गया है तो वह दारी के ऊपर दलखाणिया का फॉरेस्ट आ जाता है गिर फॉरेस्ट तो वह वह उसको हमने देखा है यह यहां पर है और गोड़े पर गूम रहा और उसके साथ दूसी आदमी और उन दिनों तो बहुत ही जादा फॉरेस्ट होता था दारी जैसी खतम हो तो एकदम खतम हो जाता था तो हम लोग चले फिर गाड़िया लेके भी इसको ढूंडे तो ढूंडे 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 रात पड़ गई तो वो किसी रात को हमको फिर ऐसा मेसेज मिला कि किसी वो रबारी के वहां पे जो नैस होते थे तो भी नैसडे में वो सो र लेकिन लेकिन को लगा कि यह उठके फिर भागेगा लेकिन वी वर अबल तो कैच इंग जी पुलीस मैन कहा जाता है कि बहुत ही कठोर होते हैं गुसे वाले रहते हैं लेकिन लेकिन कोई एक ऐसा किसा जिसमें खुद चीतरणजन सिंग जी इमोशनल हो गए थे पुलीस का काम ही है डर बिठाना अगर हम डर नहीं बिठाएंगे तो हम इतने लोगों की रक्षा नहीं कर सकते क्योंकि हम सिरफ 75-80,000 फोर्स हैं उसमें भी कई तो ज्यादा हत्यारी है तो जो एक्जेकुटिव पुलीस है वो तो बहुत ही कम है और 6 करोड पॉपुलेशन है यू आ यू आर नौन एज ट्रिक्ट पुलीस ओफिसर मैंने काम ऐसे ही अधिकारियों के साथ किया है कि अगर पुलीस का डर नहीं है तो वो काम ठीक नहीं है अगर मैं लोगों के लिए ओपन नहीं हूं और ऐसे ही अपने यहां बैठा रहूं क्योंकि मुझे मालूम होना चाहिए कि नीचे क्या हो रहा है कहां पर यह क्यों मेरे पास ऐसी फर्याद आई है टीवी मीडिया के अंदर मैं देखके ही ऑपरेशन शुरू कर देता हूं क्योंकि टीवी मीडिया आजकल हर एक शहर गाउं में पहुँचा हुआ है और अपनी जो चैनल हैं गुजरात की तो वो फट कैप्चर करती हैं कि इधर यह गुना बनाया है और वो मुर्डर हुआ इधर यह हो रहा है वो तो आना ही है फेस पे तो चाम तो देख रही रहा है बट स्टिल बट स्टिल बट स्टिल अव यह मैंटेन योर फिजिकल फिटनेस पहले तो मैं टैनिस अगरा काफी खेल लेता था और जिम अगरा जाते थे हमारे बाजू में शाहिबा के अंदर जिम अगरा है परसन्ना जिम है हमारे भी मैस के अंदर जिम है तो आई यूस्ट तो गो थे लेकिन फिर अब जब टाइम थोड़ा कम रहता है तो स्विमिंग स्विमिंग मैं पहले भी बहुत करता था लेकिन अभी थोड़ी ज्यादा है कॉर्परेशन का हाजीपुरा गार्डन का पूल है तो वहां मैं जाता हूं तो बहुत और अडिनरी लोग मेरे साथ स्विमिंग करते हैं विज इस फेवरिट डिश। सिंपल फूड नो ओयल नथिंग यह पिर भी वह मक्के की रोटी सर्द वर्णा के साथ पुछ है यह लाइक तो है वरी सिंपल और लाइट फूड नो स्पेसिफिक चॉइसे ऐस अच्छ जो बचपन से ही अभी तक फॉलो किया अपने नहीं बचपन से तो नहीं किया मैंने लेकिन अभी I feel you know there is somebody who controls your life क्योंके आपके ऊपर क्या responsibility आएगी जवाबदारी आएगी आपको नहीं पता होता और वो जवाबदारी और responsibility आके उसको ठीक तरह से आप निभा सको I think that is the biggest कोई ऊपर वाला कोही ना कहीं आपको जरूर कंट्रोल करता है So we need both your efficiency as well as you know Super power Yes you do need it Now now at last at last आपका message गुजरात की जनता के लिए गुजरात की जनता के लिए यही है के you are all safe और हम हमेशा आपकी safety की जानमाल की रक्षा के लिए हम alert है और लेकिन आप हमको जरूर साथ दीजिए कुछ भी चीज जो आपके ध्यान में आए कोई unknown person, unknown vehicle please do immediately inform us and have confidence in us and we are always there for the state और आपके जानमाल की रक्षा के लिए हम हमेशा we are always on our feet Thank you very much, thank you very much sir दर्शक मिजवादी खास मुलाकात गुजरातना पुलीस वड़ा चीद रंजन सीजी साथे नी फरी मारी शुन एक्स्ट एपीस और में एक नवा आती थी साथे त्यासुरी जाप्षा नमस्कार Thank you everyone, thanks a lot Thank you